Hello everyone, welcome to Study Explosion. आज हम करेंगे प्रॉब्लम ऑन एजेस के कुछ miscellaneous क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, three times the present age of P is twenty five years more than the present age of Q. कहते हैं कि P का तीन गुना, तीन टाइम P की जो एज है वह Q की एज से ट्वेंटी फाइव ईयर ज़्यादा है। तो हम लेट कर लेते हैं, let present age of P, तो P को मान लेते हैं हम, P की प्रेजेंट एज है X years and present age of Q, तो Q की मान लेते हैं वाई ईयर्स, ठीक है। अब उन्होंने बोला है three times the present age of P, P की प्रेजेंट एज का थ्री टाइम, तो P की प्रेजेंट एज है एक्स, तो इसका थ्री टाइम होगा थ्री एक्स। वह ट्वेंटी फाइव ज़्यादा है क्यू की प्रेजेंट एज से, तो क्यू की प्रेजेंट एज कितनी है वाई, यानी कि अगर मैं थ्री एक्स में से वाई को बाहर निकाल दूं तो वह कितना है ट्वेंटी फाइव ईयर, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में देखिए, आफ्टर टेन ईयर, दस साल के बाद ये हो गई इनकी present age after ten years. देखिए P आज अगर एक्स ईयर का है तो दस साल के बाद कितना हो जाएगा एक्स प्लस टेन। इसी तरह से वाई भी बढ़ जाएगा, तो वाई हो जाएगा वाई प्लस टेन, यानी कि क्यू की वैल्यू हो जाएगी वाई प्लस टेन, ठीक है। अब उन्होंने बोला है कि आफ्टर टेन ईयर, दस साल के बाद twice the age of Q will be eighteen years less than thrice the age of P. Q दस साल के बाद जो क्यू की एज है वह एटीन ईयर कम है thrice the age of P से। तो पी की दस साल के बाद एज कितनी है एक्स प्लस टेन। कहते हैं कि दस साल के बाद क्यू की ट्वाइस एज, दस साल के बाद जितनी भी एज है क्यू की, यानी कि कितनी है क्यू की एज वाई प्लस टेन, उसका ट्वाइस, उसका दो गुना, वह एटीन कम है किससे, पी के दस साल एज के थ्राइस का। तो पी की दस साल के बाद एज कितनी है एक्स प्लस टेन, तो एक्स प्लस टेन का थ्राइस कितना होगा थ्री टाइम, यह ज़्यादा है क्यू के दस साल के बाद ट्वाइस का। तो क्यू की एज कितनी है वाई प्लस टेन, इसका ट्वाइस, तो वह कितना है एटीन ईयर्स, ठीक है। तो जहाँ से सॉल्व करेंगे जो बन जाएगा three x plus thirty minus two into y two y minus plus minus two into ten करेंगे ट्वेंटी इक्वल टू एटीन आ जाएगा। जहाँ से three x minus two y plus thirty minus twenty ये आपका बनेगा प्लस टेन, और प्लस टेन राइट साइड जाएगा यानी कि एटीन माइनस टेन होगा तो सेवन बन जाएगा। जहाँ से आपके पास दो इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब हमने निकालना क्या है, find the present age of Q, जिसको हमने लेट किया है बाई ईयर्स, यानी कि हमने बाई की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए एक इक्वेशन है three x minus y equal to twenty five, और दूसरी इक्वेशन बन रही है three x minus two y equal to seven, ठीक है। अब हमने निकालनी है वाई की वैल्यू, यानी कि हमें एक्स को ख़त्म करना पड़ेगा। अब ये दो एक्स प्लस का है तो जहाँ पे माइनस आ जाएगा, ये माइनस का है जहाँ पे प्लस आ जाएगा, और जो प्लस है तो जहाँ पे माइनस आ जाएगा। अब जब प्लस का थ्री एक्स और माइनस का थ्री एक्स कट हो जाएगा, अब प्लस का टू बाई माइनस का बाई, तो plus two y minus y करेंगे तो बाई आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव में से सेवन जाएगा तो सेवनटीन आ जाएगा, ठीक है। तो हमने बाई की ही वैल्यू निकालनी थी, तो बाई की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि क्यू की जो प्रेजेंट एज है वह सेवनटीन ईयर्स है। ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, three years ago the age of a man was six times the age of his grandson. कहते हैं कि तीन साल पहले मैन की एज कितनी थी, सिक्स टाइम थी उसके ग्रैंडसन की, ग्रैंडसन की एज का, ठीक है। आफ्टर थ्री ईयर, तीन साल के बाद his age will be six more than four times the a four time the age आएगा जहाँ पे, four time the age of his grandson, ठीक है। कहते हैं कि तीन साल के बाद उस मैन की एज सिक्स ज़्यादा हो जाती है four time the age of grandson से। But is the present age of grandson, तो बताओ ग्रैंडसन की आज प्रेजेंट एज कितनी है, ठीक है। तो जहाँ पे पूछा गया है प्रेजेंट और कंसेप्ट में दिया गया है थ्री ईयर एगो और आफ्टर थ्री ईयर, यानी कि पहले का भी दिया है और आज से तीन साल पहले का भी दिया है और आज से तीन साल बाद का भी दिया है, ठीक है। जहाँ तो आप इसे रेशो मेथड से कर लो, जो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में ट्रिक बताई थी डिफरेंस सेम करके। और दूसरा तरीका देखिए, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जिस तरह से क्वेश्चन बोला गया है उस तरह से करना है। तो देखिए हमने निकालनी है प्रेजेंट एज ऑफ ग्रैंडसन, तो सबसे पहले हम इनको लेट कर लेते हैं। Let the present age of man, हम मान लेते हैं मैन की प्रेजेंट एज है एक्स ईयर्स और प्रेजेंट एज ऑफ ग्रैंडसन क्या होगा, वो होगा वाई ईयर्स, ठीक है। तो आज अगर मैन एक्स ईयर का है तो यहीं पे हम three year ago, three years ago, तीन साल पहले, आज देखो आज अगर कोई इंसान दस साल का है तो तीन साल पहले वो सात का होगा, यानी कि टेन माइनस थ्री होगा। इसी तरह से आज मैन एक्स ईयर का है तो तीन साल पहले एक्स माइनस थ्री ईयर का होगा। इसी तरह से ग्रैंडसन भी वाई माइनस थ्री ईयर का होगा। और हम जहाँ पे आफ्टर थ्री ईयर का भी बता देते हैं, आफ्टर थ्री ईयर। देखिए आज अगर मैन एक्स ईयर का है, मतलब आज अगर कोई इंसान दस साल का है तो तीन साल के बाद वो दस प्लस तीन यानी कि थर्टीन का हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से आज अगर मैन एक्स ईयर का है तो तीन साल के बाद वह एक्स प्लस थ्री का हो जाएगा। इसी तरह से ग्रैंडसन वाई प्लस थ्री का हो जाएगा। आई होप कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया हो, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन पे क्या बोला गया है। कहते हैं three year ago the age of a man was six time the age of his grandson. कहते हैं तीन साल पहले मैन की एज जो थी वह छः गुना थी ग्रैंडसन की एज का। तो तीन साल पहले की हमारे पास एज है कितनी है, एक्स माइनस थ्री, यानी कि एक्स माइनस थ्री जो था वह सिक्स टाइम था किसका, वाई माइनस थ्री का। तो यहाँ से बन जाएगा x minus three equal to six y minus eighteen. तो ये आ जाएगा x minus six y equal to minus eighteen, minus three right side जाएगा तो प्लस में बदल जाएगा, माइनस एटीन प्लस थ्री करेंगे तो माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। पहली कंडीशन आपकी ये बन जाएगी। According to second condition question में उन्होंने बोला है after three years his age will be, यानी कि मैन की age, after three years his age will be six more than four time the age of his grandson. तो आफ्टर थ्री ईयर मैन की एज कितनी है, एक्स प्लस थ्री। तो कहते हैं कि एक्स प्लस थ्री जो है वह four time grandson y plus three का और कितना ज़्यादा है, प्लस सिक्स ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ से बन जाएगा x plus three equal to four y plus four into three twelve plus six बन जाएगा। तो यहाँ से x minus four y equal to twelve और सिक्स एटीन हो जाएगा, एटीन में से थ्री जाएगा तो फिफ्टीन बन जाएगा। ये आपके पास आ गई सेकंड इक्वेशन, ठीक है। अब हमने वैल्यू किसकी निकालनी है क्वेश्चन में देखिए, what is the present age of grandson. तो ग्रैंडसन की प्रेजेंट एज को हमने क्या लेट किया है, बाई ईयर, यानी कि हमने बाई की वैल्यू निकालनी है। तो आपके पास फर्स्ट इक्वेशन है x minus six y equal to minus fifteen और दूसरी इक्वेशन है x minus four y equal to fifteen, ठीक है। हमने निकालनी है बाई की वैल्यू, तो एक्स को कैंसिल करना पड़ेगा। तो एक्स जहाँ पे साइन माइनस आ जाएगा, जहाँ पे माइनस है तो प्लस आ जाएगा, जहाँ पे भी माइनस आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स प्लस का एक्स माइनस का कैंसिल हो जाएगा, minus six y plus four y, तो माइनस सिक्स बाई में से फोर बाई जाएगा तो माइनस टू बाई आ जाएगा। अब माइनस क्यों आया, क्योंकि सिक्स बाई बड़ा है, साइन माइनस का है, equal to minus fifteen minus fifteen, sign minus का ही आएगा बट हो प्लस जाएंगे तो फिफ्टीन और फिफ्टीन थर्टी बन जाएगा। तो माइनस से माइनस चला जाएगा तो बाई की वैल्यू आ जाएगी थर्टी बाई टू, यानी कि फिफ्टीन ईयर्स। तो हम ये कह सकते हैं कि y equal to fifteen years. अब बाई किसको लेट किया था, बाई किया था हमने ग्रैंडसन को, ग्रैंडसन की प्रेजेंट एज को, और यही हमने निकालनी है, ठीक है। तो बाई की वैल्यू का आ गई फिफ्टीन ईयर्स, ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the difference between the age of a mother and a daughter is twenty years. कहते हैं कि मदर और डॉटर की एज का डिफरेंस कितना है, ट्वेंटी ईयर, बीस साल, ठीक है। After five years the age of daughter will be half of the present age of her mother. कहते हैं कि पाँच साल के बाद जो बेटी की एज है वह मदर की प्रेजेंट एज का हाफ है, आधा है, ठीक है। तो what is the age of daughter, तो बताओ डॉटर की एज क्या होगी। तो सबसे पहले अब उन्होंने बोला है what is the age of daughter, अब जा, ना ही जहाँ पे उन्होंने आफ्टर बिफोर का कंसेप्ट दिया है ना ही प्रेजेंट का। तो याद रखना हमेशा जहाँ पे कुछ भी नहीं दिया होगा वो हमेशा कौन सी एज होगी, प्रेजेंट एज होगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं, let the present age of mother, mother की एज को हम मान लेते हैं कि मदर की एक्स ईयर होगी and the present age of daughter, तो डॉटर की प्रेजेंट एज को मान लेते हैं वाई ईयर्स, और वाई की वैल्यू ही हमने निकालनी है, ठीक है। अब देखिए उन्होंने बोला the difference between the age of mother and daughter, mother और डॉटर की एज का जो डिफरेंस है वह कितना है, ट्वेंटी ईयर्स। तो मदर की एज कितनी है एक्स और डॉटर की एज है वाई, इनका डिफरेंस यानी कि मदर में से अगर डॉटर की एज को बाहर निकाल दिया जाए तो वह कितना होगा, ट्वेंटी ईयर्स। अब किसी बच्चे के डाउट में अगर ये चीज़ है कि सर आपने एक्स माइनस वाई ही क्यों लिया, वाई माइनस एक्स क्यों नहीं ले रहे, तो मैं हम आपको बता दूँ मदर हमेशा बड़ी ही होगी, तभी तो बेटी पैदा हुई है, तो बेटी छोटी होगी, ठीक है। तो एक्स माइनस वाई ही आएगा। और ये डिफरेंस बोला है उन्होंने, तो जहाँ से एक्स माइनस वाई की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। नेक्स्ट उन्होंने बोला after five year the age of daughter will be half of the age of her mother. पाँच साल के बाद डॉटर की जो एज है वह उसकी मदर की आज की एज का आधा है, ठीक है। तो आफ्टर फाइव ईयर देखो डॉटर को हमने लेट किया है बाई ईयर, तो पाँच साल के बाद क्या होगा, वाई प्लस फाइव हो जाएगी डॉटर हमारे हिसाब से, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उन्होंने बोला है कि वह मदर की प्रेजेंट एज का आधा है। तो मदर की प्रेजेंट एज क्या लेट की है हमने एक्स, तो एक्स का आधा यानी कि एक्स बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी एक इक्वेशन बन गई है, जहाँ से टू की क्रॉस मल्टीप्लाई होगी तो बन जाएगा two y plus five into two ten equal to x, तो जहाँ से x minus two y equal to ten बन जाएगा। ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब हमने निकालनी है वाई की वैल्यू। एक इक्वेशन आपके पास x minus y equal to twenty है और एक इक्वेशन है x minus two y equal to ten. अब हमने निकालनी है वाई की वैल्यू, तो एक्स यहाँ पे माइनस आ जाएगा, जब माइनस है तो प्लस आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस प्लस का एक्स दोनों कैंसिल हो जाएंगे, plus two y minus y करेंगे तो वाई आ जाएगा, ट्वेंटी में से टेन जाएगा तो टेन आ जाएगा, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई टेन। यानी कि हम ये बता सकते हैं कि डॉटर की जो प्रेजेंट एज है जिसको हमने वाई लेट किया था तो वो है कितनी है, टेन ईयर, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, after four years the total age of the two members of a family will be sixty four years. कहते हैं कि चार साल के बाद टोटल एज दोनों मेंबरों की कितनी हो जाती है, sixty four years. Four year ago, आज से चार साल पहले, the ratio of their ages was three ratio one. आज से चार साल पहले उनकी एज की जो रेशो थी वह थ्री रेशो वन थी। तो find the age of the younger member, जो यंगेस्ट मेंबर है उसकी एज बतानी है, यानी कि कौन सी एज बतानी है, प्रेजेंट एज बतानी है, ठीक है। तो देखिए हम इसे लॉजिक मेथड से करेंगे। उन्होंने बोला है कि after four year the total age of the two members of a family will be sixty four years. आने वाले चार सालों के बाद दोनों मेंबरों की जो एज का सम होगा वह कितना होगा, सिक्सटी फोर ईयर। तो सबसे पहले हम दोनों मेंबरों को लेट कर लेते हैं, मान लेते हैं एक ए है और दूसरा बी है, ठीक है। अब देखिए after four year, after four year इन दोनों की एज का जो सम है वह सिक्सटी फोर होगा। देखिए आज कोई मेंबर अगर दस साल का है तो आने वाले चार साल के बाद वह दस और चार चौदह का हो जाएगा, यानी कि फोर्टीन ईयर का हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से दोनों मेंबर आने वाले चार साल के बाद सिक्सटी फोर ईयर के हो जाएंगे उनकी एज का सम। तो आज उनकी एज क्या होगी, चार चार साल कम होगी, यानी कि दोनों की फोर फोर ईयर कम होगी। तो हम ये बता सकते हैं कि प्रेजेंट एज का सम दोनों का कितना है आज, तो सिक्सटी फोर में से एट निकाल देंगे, फिफ्टी सिक्स होगा। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको समझ आ रहा हो लॉजिक मेथड। देखिए आने वाले चार सालों के बाद उनकी एज का सम होगा सिक्सटी फोर। अब मेंबर दो हैं तो आज चार चार साल दोनों की कम होंगी तो फिफ्टी सिक्स होगी सम। इसी तरह से चार साल पहले फोर ईयर एगो, यानी कि बिफोर फोर ईयर उनकी एज का सम कितना होगा, तो पिछले चार साल चार चार साल कम और होगी तो वह बन जाएगी फोर्टी एट ईयर। हम ये कह सकते हैं कि बिफोर फोर ईयर उनकी एज का सम कितना था, फोर्टी एट ईयर। तो फोर्टी एट की उन्होंने रेशो दी है कि four year ago the ratio of their ages three ratio one, three ratio one. तो थ्री और वन फोर, फोर की वैल्यू है फोर्टी एट, तो वन की वैल्यू क्या होगी ट्वेल्व। तो जहाँ से हम ये बता सकते हैं कि ए और बी, ए की चार साल पहले एज कितनी थी, अगर वन की वैल्यू ट्वेल्व है तो थ्री की वैल्यू क्या होगी, twelve into three thirty six और ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व। हम ये कह सकते हैं कि बिफोर फोर ईयर ए की एज थर्टी सिक्स थी और बी की ट्वेल्व थी, लेकिन उन्होंने जहाँ पे जंगर कौन है, ट्वेल्व वाला, ठीक है। अब उन्होंने पूछा find the age of younger member. अब जंगर मेंबर की चार साल पहले एज ट्वेल्व ईयर थी तो आज कितनी होगी, अगर चार साल पहले ट्वेल्व थी तो आज प्लस फोर बढ़ गई होगी, यानी कि सिक्सटीन ईयर्स होगी। अब ये देखिए मैंने टोटली लॉजिक मेथड लगाया है जिसमें कोई भी ट्रिक या हिट एंड ट्रायल या फार्मूला यूज़ नहीं किया है। तो उम्मीद चाहता हूँ कि आप भी इसी तरह से क्वेश्चनों को करना सीखें। देखिए आप एक क्वेश्चन करोगे तो आपके दिमाग में दस मेथड और आएंगे करने को, ठीक है। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि फार्मूले यूज़ मत किया करो, मैथ को हिट एंड ट्रायल से ही करना सीखो, क्योंकि एक बार आ जाएगा फिर ज़िंदगी में भूलेगा नहीं। बट फार्मूला वही है कि याद रहेगा तो आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा, और फार्मूले से टाइम बहुत वेस्ट होता है, ठीक है। तो आपका मेन मुद्दा है टाइम सेविंग का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Sixteen, option B. Next question देखिए, the sum of the ages of six persons A B C D E and F. कहते हैं कि सिक्स पर्सन की एज का सम, और सिक्स पर्सन कौन है? A B C D E and F, working in the same company is hundred five year. एक ही कंपनी में काम करते हैं, उनकी एज का जो सम है वह कितना है? Hundred five years. There is a difference of five years between the birth of all of them. कहते हैं कि हर एक की एज में फाइव ईयर का डिफरेंस है उनके बर्थ से। But is the age of the eldest person. तो बताओ सबसे जो बड़ा पर्सन है उसकी एज क्या होगी, ठीक है। तो हम मान लेते हैं सबसे बड़ा पर्सन कौन है? ए। और पर्सन है कौन कौन? A B C D E and F. हम मान लेते हैं ए की एज कितनी है? एक्स, ठीक है। अगर ए सबसे बड़ा है और उसकी एज एक्स है तो इसका मतलब हर पर्सन उससे पाँच पाँच साल, मतलब हर पर्सन के बीच गैप कितना होगा? पाँच साल का, ठीक है। तो इससे छोटा वाला एक्स माइनस फाइव का होगा और उससे छोटा वाला एक्स माइनस टेन का होगा, क्योंकि वह एक्स माइनस फाइव और माइनस फाइव और होगा तो एक्स माइनस टेन हो जाएगा। तो इसी तरह से डी एक्स माइनस फिफ्टीन का होगा, ई एक्स माइनस ट्वेंटी का होगा और F x minus twenty five का होगा। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया हो। अगर आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया है तो बस आपका क्वेश्चन निकल गया है, ठीक है। अब उन्होंने क्वेश्चन में दिया है कि एज, इनकी एज का जो सम है वह हंड्रेड फाइव ईयर है, तो हम इनकी एज का सम करेंगे तो ये बन जाएगा x plus x minus five plus x minus ten plus x minus fifteen plus x minus twenty plus x minus twenty five, ठीक है। लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वह कितना है? हंड्रेड फाइव। तो हमने निकालना क्या है? एज ऑफ एल्डेस्ट पर्सन, जिसको हमने ए माना है और जिसको हमने लेट किया है वह कितना है? एक्स ईयर का, ठीक है। तो यानी कि हमने एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ से एक्स और x two x, two x और x three x, three x और x four x, four x और x five x, five x और एक्स करेंगे सिक्स एक्स बन जाएगा।
Minus five minus ten minus fifteen, minus fifteen और minus fifteen minus thirty, minus thirty और minus twenty minus fifty, minus fifty और माइनस ट्वेंटी फाइव करेंगे तो माइनस सेवेंटी फाइव बन जाएगा और ये किसके इक्वल है, हंड्रेड फाइव के। तो जहाँ से सिक्स एक्स की वैल्यू आ जाएगी hundred five minus seventy five right side जाएगा तो प्लस सेवेंटी फाइव में बदल जाएगा, तो जब बन जाएगा hundred five plus seventy five करेंगे तो हंड्रेड एटी बन जाएगा किसके इक्वल, सिक्स एक्स के। तो सिक्स एक्स अगर वन एट्टी के इक्वल है तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन एट्टी बाय सिक्स। तो सिक्स इंटू थ्री करेंगे एटीन, सिक्स इंटू थर्टी करेंगे तो वन एटी, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई थर्टी। एस सॉरी एक्स कौन है, ए की वैल्यू जिसको हमने लेट किया है एल्डेस्ट पर्सन, तो एक्स की ही वैल्यू हमने निकालनी थी, एक्स की वैल्यू आ गई थर्टी ईयर्स। यानी कि हम ये बता सकते हैं कि एल्डेस्ट पर्सन जो है उसकी एज क्या है, थर्टी ईयर्स। ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when the age of father is 54 years then the difference between the ages of the two sister is 4 years. कहते हैं कि जब फादर की एज 54 ईयर थी तो तब उनकी दोनों बेटियों की एज कितनी है, 4 ईयर्स। ठीक है, बेटियों की एज का डिफरेंस जो है वह कितना है, 4 years. Father is 2 years younger than mother, older than, sorry father is 2 year older than mother. Father जो हैं वह क्या है, मदर से 2 साल बड़े हैं। The age of the younger sister is half of the age of the mother. कहते हैं कि जो यंगर सिस्टर है उसकी एज हाफ है उसकी मदर की, यानी कि मदर की अगर 10 ईयर है तो उसकी 5 होगी। Find the age of elder sister, तो बताओ जो बड़ी सिस्टर है उसकी एज क्या होगी। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन को देख के पढ़ने से ऐसा लग रहा है कि ये बहुत टफ क्वेश्चन है। ठीक है, तो जो क्वेश्चन देखने में जितना टफ दिखता है वह उतना टफ नहीं होता है, बस हमें करने की अप्रोच हमारी जो है वह सही होनी चाहिए कि हम उस क्वेश्चन को जिस अप्रोच से कर रहे हैं क्या वह अप्रोच हमने सही पकड़ी है या नहीं। तो देखिए करते हैं इस क्वेश्चन को। फादर की एज कितनी है, फादर की एज उन्होंने दी है 54 ईयर्स। ठीक है, फादर की एज 54 ईयर है, तो टू सिस्टर की एज का जो डिफरेंस है, मान लेते हैं हम एक सिस्टर एक्स है एक वाई है, इनकी बीच जो एज का डिफरेंस है वह कितना है, 4 ईयर का। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो एल्डर सिस्टर है वह यंगर सिस्टर से 4 साल बड़ी है। ठीक है, father is 2 year older than mother. Father उन्होंने कहा है कि 2 साल बड़े हैं मदर से, तो अगर, अगर फादर 54 ईयर के हैं तो मदर 2 साल छोटी होगी उनसे, तो वह 52 ईयर की होगी। ठीक है, the age of younger sister is half of the age of mother. कहते हैं कि जो यंगर सिस्टर है उसकी जो एज है वह मदर की एज का हाफ है। अब मदर की एज कितनी है, 52, तो उसका हाफ करेंगे तो 52 बाई 2 आ जाएगा, यानी कि 26। हम ये कह सकते हैं कि जो यंगर की, यंगर सिस्टर की एज है वह 26 है, तो जहाँ से एल्डर सिस्टर की भी हम बता देंगे।
एक इक्वेशन बीच में दी थी कि जो उन दोनों की एज का डिफरेंस है वह कितना है, फोर ईयर, यानी कि यंगर सिस्टर अगर ट्वेंटी सिक्स की है तो एल्डर सिस्टर, बड़ी सिस्टर जो है वह कितने की होगी, थर्टी ईयर की, क्योंकि बड़ी थर्टी की होगी तो छोटी ट्वेंटी सिक्स की होगी, तो दोनों बीच डिफरेंस कितना होगा, फोर का, यही उन्होंने क्वेश्चन में दिया था। तो हम ये बता सकते हैं कि जो एल्डर सिस्टर की एज है वह कितनी है, थर्टी ईयर्स। देखिए क्वेश्चन निकालने में कितना सिंपल था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, option D, thirty years. Next question देखिए, Sarika has three children, Sarika के तीन बच्चे हैं। First is five years older than the second, कहते हैं पहला जो है वह पाँच साल बड़ा है दूसरे से, and second one is four year older than the third, और जो दूसरा है वह तीसरे से चार साल बड़ा है, ठीक है। The sum of their ages is twenty two years, कहते हैं कि उनकी एज का सम कितना है, twenty two years. Find the age of the eldest child, सबसे बड़ा वाला चाइल्ड जो है उसकी एज क्या है। तो सारिका के तीन चिल्ड्रन है, हम लेट कर लेते हैं ए, बी और सी, ठीक है। ए को मान लेते हैं सबसे बड़ा, बी को मान लेते हैं सेंटर, और सी को सबसे छोटा, यंगर वन। अब उन्होंने देखिए क्वेश्चन को करना किस तरह से होता है, जिसके बारे में कुछ नहीं दिया होता है हमेशा उसको लेट कर लिया करो। अब देखिए first is five year older than second, first का उन्होंने बताया कि पाँच साल बड़ा है सेकंड से, तो सेकंड चार साल बड़ा है थर्ड से, बट थर्ड का कुछ नहीं बताया है, तो थर्ड को हमने सी माना है, ठीक है। तो थर्ड को हम लेट कर लेते हैं कि थर्ड की एज जो है वह एक्स ईयर है। अगर थर्ड एक्स का है तो सेकंड उन्होंने बोला था चार साल बड़ा है थर्ड से, तो सेकंड कितना होगा, थर्ड अगर एक्स है तो सेकंड एक्स प्लस फोर होगा। और फर्स्ट का उन्होंने बोला है फर्स्ट पाँच साल बड़ा है सेकंड से, तो सेकंड अगर एक्स प्लस फोर है तो फर्स्ट कितना होगा, एक्स प्लस फोर और प्लस फाइव, यानी कि एक्स प्लस नाइन होगा, ठीक है। तो जहाँ से हम ये भी कह सकते हैं ये होगा एल्डेस्ट चाइल्ड जिसको हमने निकालना है, ठीक है। अब उन्होंने दिया है कि उनकी एज का जो सम है वह कितना है, ट्वेंटी टू ईयर, लेकिन हम एज का सम करेंगे तो पहला आ गया x plus nine plus x plus four और प्लस एक्स, ठीक है। हमारे हिसाब से सम ये बनेगा, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सम कितना है, ट्वेंटी टू ईयर्स, ठीक है। तो x x x three x बन जाएगा, नाइन प्लस फोर करेंगे थर्टीन आ जाएगा, जो है इक्वल हो जाएगा ट्वेंटी टू के। तो जहाँ से थ्री एक्स की जो वैल्यू होगी वह होगी ट्वेंटी टू माइनस थर्टीन, तो ट्वेंटी टू में से थर्टीन जाएगा तो नाइन रह जाएगा, नाइन होगा थ्री एक्स के इक्वल, तो जहाँ से एक्स की वैल्यू होगी नाइन बाय थ्री यानी कि थ्री, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई थ्री। अब एक्स की वैल्यू है थ्री, अब हम जहाँ से तीनों पर्सन की एज निकाल सकते हैं, ठीक है। हमने सी को माना था एक्स, तो हम ये कह सकते हैं जो सबसे यंगर है उसकी एज है थ्री, सेकंड वाले की x plus four, three plus four seven होगा, थर्ड जो एल्डेस्ट है जिसकी हमने निकालनी है उसकी कितनी है एक्स प्लस नाइन, तो एक्स है थ्री तो थ्री प्लस नाइन करेंगे ट्वेल्व ईयर। हम ये कह सकते हैं कि एल्डेस्ट चाइल्ड जो है उसकी एज है ट्वेल्व ईयर्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, two third of my present age is equal to three fourth of my cousin age. कहते हैं कि मेरी एज का टू थर्ड जो पार्ट है वह किसके इक्वल है, मेरे कज़न के एज के थ्री फोर्थ पार्ट के, ठीक है। My age three year ago, तीन साल पहले मेरी age will be equal to my cousin age four year from now. कहते हैं तीन साल पहले मेरी एज मेरे कज़न के एज के आज से चार साल बाद जितनी एज होगी उसके इक्वल है। What is my present age, तो बताओ मेरी प्रेजेंट एज क्या होगी। तो लेट कर लेते हैं, लेट माई प्रेजेंट एज हम मान लेते हैं एक्स ईयर, ठीक है। इसी तरह से माई कज़न, मेरे कज़न की एज को लेट कर लेते हैं बाई ईयर, ठीक है। ये प्रेजेंट एज हमने लेट कर ली। अब देखिए question, two third of my present age, तो मेरी प्रेजेंट एज है एक्स, तो इसका टू थर्ड यानी कि two by three of x बन जाएगा। ये किसके इक्वल है, three fourth of my cousin age, three by four of my cousin age, cousin की एज क्या है बाई, तो यहाँ से एक्स बाय बाई इक्वल हो जाएगा three by four into two by three right side जाएगा तो थ्री बाई टू में बदल जाएगा, जब बन जाएगा नाइन बाई एट, ठीक है। तो जहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई होगी, एट इंटू एक्स करेंगे एट एक्स हो जाएगा, equal to nine into y करेंगे तो नाइन बाई हो जाएगा, जहाँ से eight x minus nine y equal to zero, ये आपके पास एक कंडीशन बन गई, ठीक है। इसी तरह से अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उन्होंने क्या बोला है, my age three year ago, तीन साल पहले मेरी एज, आज मेरी एज कितनी है एक्स, तो तीन साल पहले कितनी थी एक्स माइनस थ्री, वह इक्वल है to my cousin age four year from now, आज से चार साल बाद मेरे कज़न की एज के इक्वल। तो आज मेरे कज़न की एज है वाई, चार साल के बाद हो जाएगी वाई प्लस फोर, तो जहाँ से x minus y equal to four plus three करेंगे सेवन बन जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास बन गई दूसरी कंडीशन। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन है eight x minus nine y equal to zero और सेकंड है x minus y equal to seven. अब हमने निकालना है माई प्रेजेंट एज यानी कि एक्स की वैल्यू, तो उसके लिए हमें नाइन वाई की वैल्यू को ख़त्म करना होगा। तो फर्स्ट इक्वेशन में वाई की वैल्यू नाइन वाई है, सेकंड में वाई है, यानी कि उसे भी नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये बन जाएगा eight x minus nine y equal to zero और सेकंड बन जाएगी नाइन इंटू एक्स करेंगे नाइन एक्स आ जाएगा, नाइन इंटू वाई होगा तो माइनस नाइन वाई हो जाएगा, equal to nine into seven करेंगे सिक्सटी थ्री बन जाएगा, ठीक है। तो जहाँ से देखिए जहाँ पे माइनस आ जाएगा, जहाँ पे प्लस आ जाएगा, जहाँ पे माइनस आ जाएगा, माइनस का नाइन वाई प्लस का नाइन वाई कैंसिल हो जाएगा, माइनस नाइन एक्स में से एट एक्स जाएगा तो माइनस एक्स रह जाएगा, equal to minus sixty three में से जीरो जाएगा तो माइनस सिक्सटी थ्री रह जाएगा, एक्स सॉरी माइनस से माइनस चला जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्सटी थ्री, और एक्स की ही वैल्यू निकालनी थी तो हम ये कह सकते हैं what is the present age, my present age कितनी है सिक्सटी थ्री ईयर्स। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rajan was married eight year ago. कहते हैं राजन की जो शादी हुई है वह कब हुई थी? आठ साल पहले। Then he was five by six of his present age. कहते हैं जब वह अपनी प्रेजेंट एज का फाइव बाई सिक्स है, at the time of his marriage his sister was ten year younger than him. कहते हैं कि जब राजन की शादी हुई तब उसकी सिस्टर उससे दस साल छोटी थी। तो what is the present age of sister? तो बताओ प्रेजेंट एज सिस्टर की क्या होगी, सिस्टर की आज की एज क्या होगी। तो सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं प्रेजेंट एज ऑफ राजन। ठीक है, राजन की प्रेजेंट एज को हम मान लेते हैं एक्स ईयर्स, और उसकी सिस्टर की प्रेजेंट एज क्या होगी, प्रेजेंट एज ऑफ सिस्टर। देखिए उन्होंने कहा है कि जब राजन की शादी हुई थी तब उसकी सिस्टर दस साल छोटी थी। अब मैं आपको बता दूं उसकी सिस्टर अगर दस साल छोटी तब थी तो वह आज भी दस साल ही छोटी होगी, क्योंकि एज कभी भी ज़्यादा कम नहीं होगी उनके डिफरेंस की। क्योंकि अगर पहले दस साल छोटी थी तो वो आज भी दस साल छोटी होगी, वो आने वाले बीस साल के बाद भी दस साल ही छोटी रहेगी उससे। तो इसका मतलब ये हो सकता है कि उसकी प्रेजेंट एज क्या होगी, एक्स माइनस टेन, राजन की एज से दस साल छोटी। ठीक है, अब देखिए उन्होंने कहा था Rajan was married eight year ago, आठ साल पहले। आज राजन एक्स ईयर का है तो आठ साल पहले एक्स माइनस एट का होगा। Then he was five by six of his present age. तो उन्होंने कहा है तब वह five by six of his present age, present age का कितना था, फाइव बाई सिक्स। तो प्रेजेंट एज कितनी है एक्स, उसका फाइव बाई सिक्स था, तो five by six of x बन जाएगा। तो जहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, ये बन जाएगा six into x six x minus eight into six forty eight equal to five x. तो जहाँ से six x minus five x equal to forty eight हो जाएगा, तो सिक्स एक्स में से फाइव एक्स जाएगा तो एक्स रह जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी एट। अब एक्स की वैल्यू आ गई है हमारे पास फोर्टी एट, निकालनी है प्रेजेंट एज ऑफ सिस्टर जिसको हमने लेट किया है एक्स माइनस टेन। तो एक्स अगर फोर्टी एट है तो फोर्टी एट माइनस टेन करेंगे थर्टी एट बन जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं राजन की जो सिस्टर की प्रेजेंट एज है वह थर्टी एट ईयर्स है। ठीक है, ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the average age of the father and son is twenty eight years. कहते हैं कि एवरेज एज फादर और सन की कितनी है, twenty eight year. After four years the ratio of their ages becomes three ratio one. कहते हैं कि चार साल के बाद उनकी एज की जो रेशो है वह हो जाती है three ratio one. Find the age of father before five year. तो बताओ फादर की आज से पाँच साल पहले एज कितनी होगी। ठीक है, कितनी थी। तो देखिए the average age of father and son, average कैसे निकालते हैं? एवरेज अभी हमने पिछला चैप्टर खत्म किया है, एवरेज होती है sum of observation by number of observation, ठीक है। तो एवरेज उन्होंने दी है कितनी, twenty eight. Sum of observation में कौन कौन है, फादर और सन, तो father plus son by number कितने हैं, टू, फादर और सन, ठीक है। तो जहाँ से फादर प्लस सन की जो एज है वह कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी टू इंटू टू करेंगे फिफ्टी सिक्स, ये आ गई उनकी fifty six total present age, ठीक है। अब उन्होंने क्वेश्चन में दिया है आफ्टर फोर ईयर, तो चार साल के बाद, आफ्टर फोर ईयर तो फादर प्लस सन की एज का सम कितना होगा, तो चार साल के बाद आ, आज अगर फिफ्टी सिक्स है तो चार साल के बाद फादर की भी चार साल बढ़ेगी और बेटे की भी चार साल बढ़ेगी और यह सम हो जाएगा सिक्सटी फोर। लेकिन उन्होंने क्या दिया है, according to question after four year the ratio of their ages becomes three ratio four, यानी कि आफ्टर फोर ईयर उनकी एज की जो रेशो है वह कितनी है, थ्री रेशो वन। लेकिन हमने आफ्टर फोर ईयर का सम निकाल लिया है, कितना है सिक्सटी फोर। अगर टोटल एज सिक्सटी फोर है और वह रेशो में बटी है थ्री रेशो फोर, तो रेशो थ्री और वन फोर, फोर की वैल्यू अगर सिक्सटी फोर है, फोर अगर सिक्सटी फोर के इक्वल है तो वन की वैल्यू क्या होगी, सिक्सटीन। तो इसका मतलब ये है कि सन की चार साल के बाद एज कितनी होगी, सिक्सटीन, और फादर की चार साल के बाद एज कितनी होगी, सिक्सटीन इंटू थ्री करेंगे फोर्टी एट, ठीक है। ये होगी चार साल के बाद। अब याद रखो अगर कोई पर्सन चार साल बाद दस साल का होगा तो आज कितना होगा, आज चार साल कम होगा तो वह टेन का होगा। इसी तरह से अगर फादर चार साल के बाद फोर्टी एट का हो जाएगा तो आज कितना होगा, हम प्रेजेंट बता सकते हैं, माइनस चार होगा यानी कि फोर्टी फोर का होगा। तो फादर की अगर एज आज फोर्टी फोर है, उन्होंने बोला है बिफोर फाइव ईयर्स, पाँच साल पहले एज कितनी थी, तो पाँच साल के बाद पहले आज अगर कोई फोर्टी फोर का है तो पाँच साल पहले थर्टी नाइन का होगा, यानी कि फाइव ईयर और कम कर लो, थर्टी नाइन ईयर्स। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। थर्टी नाइन ईयर फादर की एज होगी पाँच साल पहले, ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसी के साथ हमारा प्रॉब्लम ऑन एजेस खत्म हुआ। नेक्स्ट वीडियो में मैं jkssb में जितने भी क्वेश्चन प्रॉब्लम ऑन एजेस के आए हैं वह उन, वो करवाऊंगा आपको, ठीक है। उसके बाद हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मेन चैप्टर जिसका नाम है सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट के बाद होगा हमारा compound interest, then time and work, pipe and cistern, फिर टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के साथ train problem, boat and stream, उसके बाद हमारा होगा मीन मीडियन मोड और प्रोबेबिलिटी, उसके बाद हमारा स्टार्ट हो जाएगा एडवांस मैथ, मैथ बी, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you class.